दोस्तों नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। कक्षा 10 गणित महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न। यदि board exam 2024 में आप अधिक से अधिक अंक पाना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देखें, मित्र दोस्तों को शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो ये महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न आपको board exam में अधिक से अधिक अंक दिलाएगा। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, यदि संख्याओं 306 और छः सौ सत्तावन का एच सी एफ नाइन है, तब संख्याओं 306 और छः सौ सत्तावन का एल सी एम है। यानी यहाँ पर दोनों संख्याओं का म स नौ दिया है और दोनों संख्याओं का लॉ स हमें निकालना है। तो हम जानते हैं चार विकल्प दिया गया है, गणित है, बिना हल के नहीं पता चलेगा। तो शुरू करते हैं इसका हल। हम जानते हैं H C F H H C F H C F गुणे एल सी एम बराबर दोनों संख्याओं का गुणनफल तीन सौ छः गुणे छः सौ सत्तावन। हमें यहाँ पर क्या दिया है, एच सी एफ यानी मौ स दिया है नौ और एल सी एम इसका लॉस निकालना है। तो यहाँ से हम एल सी एम बराबर कर देंगे तीन सौ छः गुणे छः सौ सत्तावन बटे एच सी एफ, ये हो जाएगा तीन सौ छः गुणे छः सौ सत्तावन बटे एच सी एफ नाइन है। यदि हम नौ से काटेंगे, इसको नौ से काटेंगे तो आ जाएगा नौ त्रिक सत्ताईस और बचेगा तीन, छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, और दोनों का यदि हम गुणा करेंगे तो आएगा बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। यानी हमें एलसीएम जो मिला वह बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। इसका अर्थ हुआ पहला विकल्प सही है। तो ये महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न है आपके सामने। यहाँ लिखा है दूसरा प्रश्न है, निम्न संख्याओं का अपरिमेय संख्या है। निम्न संख्याओं में अपरिमेय संख्या है, ये कौन इसमें अपरिमेय संख्या? तो देखिए पहली संख्या अंडर रूट नाइन है तो ये तीन हो सकती है, तो परिमेय हो गया। ये भी परिमेय है क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं छः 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 डैश डैश, यानी इसको भी हम परिमेय संख्या के रूप में लिख सकते हैं क्योंकि रिपीट हो रहा है, ये भी रिपीट हो रहा है, ये भी परिमेय संख्या है, लेकिन यह क्या है, अपरिमेय संख्या, क्योंकि देखिए रिपीट नहीं है, zero one double zero one triple ऐसे बढ़ता जा रहा है। तो इसका अर्थ है कि डी जो है अपरिमेय संख्या है। अगला प्रश्न आपके सामने है, बहुपद का शून्यक है।
इस बहुपद का शून्यक क्या होगा हमें ये मालूम करना है। तो हम लोग जानते हैं कि शून्यक ज्ञात करने के लिए इसको सरल करेंगे। तो देखिए गुणनखंड विधि से, तो x square plus seven x plus ten, इसका गुणनखंड करेंगे तो x square two x plus five x plus ten, दो जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, सात आएगा, और ये दो और पाँच का गुणा करेंगे तो दस आएगा। तो यक्स कॉमन लेंगे, यक्स प्लस टू बचा, यहाँ से पाँच कॉमन लेंगे, यक्स प्लस टू बचेगा, और यक्स प्लस टू यहाँ और यक्स प्लस पाँच आ गया। अब ये आ गया गुणनखंड। हमें शून्यक ज्ञात करना है, तो शून्यक के लिए, शून्यक के लिए इसको हम जीरो के बराबर करेंगे, बराबर शून्य, यक्स बराबर ऋण दो। फिर दूसरा भी इसी प्रकार से करेंगे, शून्य के बराबर करेंगे, जीरो यक्स बराबर माइनस पाँच, यानी पहला विकल्प ही सही है। इसके शून्यक मतलब ऋण दो रखेंगे तो पूरा शून्य हो जाएगा, ऋण पाँच रखेंगे तब भी पूरा बहुपद शून्य हो जाएगा, तो पहला विकल्प ही सही है। अब यहाँ पर आपका अगला प्रश्न है शून्यकों का योगफल, ये बहुपद है कि शून्यकों का योगफल, या तो गुणनखंड विधि से शून्यक निकालिए और उसके बाद दोनों को जोड़ दीजिए। ये या तो देखिए सूत्र होता है, हम जानते हैं यदि बहुपद है A x square plus B x plus C, यह बहुपद है तो इसका, इसके शून्यकों का योगफल का जो सूत्र होता है, योगफल का जो सूत्र होता है वो होता है शून्यकों के योगफल, शून्यकों का योगफल बराबर होता है minus B upon minus A, ठीक है, ये सूत्र होता है। तो इस विधि से यदि हम यहाँ पर देखेंगे तो सूत्र पर रखेंगे तो ए की जगह क्या है, तीन है, तो तीन आ गया। अब बी की जगह क्या है, पाँच है, तो इसका सही विकल्प जो है सी है। सही विकल्प क्या है, सी है। इस सूत्र से निकालेंगे आप शून्यकों का योगफल, या तो गुणनखंड करके इसका शून्यक निकालिए फिर जोड़िए, या तो सीधे सीधे सूत्र शून्यकों का योगफल होता है ऋण बी बटे ए, और गुणनफल जो होता है सी बटे ए होता है, ये शून्यकों का गुणनफल। तो आप इन सूत्रों से सरल कर सकते हैं। अब देखिए अगला जो प्रश्न है आपके सामने, पांचवा, रेखाओं A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो और A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो का एक अद्वितीय हल होगा, का एक अद्वितीय हल होगा, यानी इन दोनों समीकरण का हल कब होगा, एक अद्वितीय हल होगा, हल नहीं होगा, हल होगा, अनेक अपरिमित, तीन कंडीशन होते हैं। तो यहाँ हल अद्वितीय हल होगा, यानी x का एक मान y का एक मान आएगा जो दोनों को संतुष्ट करेगा। तो इसके लिए जो कंडीशन है ये है, यानी पांचवा का सी विकल्प सही है। अगला प्रश्न है यदि समीकरण टू एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह में यक्स का मान दो हो तो वाई का संगत मान होगा, तो वाई का संगत मान होगा, यक्स का मान दो है तो वाई का संगत मान, तो यक्स का मान इसमें रख देते हैं और वाई का मान अपने आप निकल जाएगा। तो देखिए यक्स यहाँ ये है तो दो दो रख देंगे यक्स की जगह, प्लस तीन वाई बराबर तेरह, यहाँ चार हो जाएगा, तीन वाई बराबर तेरह, तीन वाई बराबर यहाँ हो जाएगा तेरह, ये पक्षांतर होगा, तेरह माइनस चार, तीन वाई बराबर नौ हो जाएगा, वाई बराबर तीन हो जाएगा। यानी इसमें जो विकल्प सही है छठवां का वो क्या है, तीन, यानी सी विकल्प सही है आपका। सातवां प्रश्न, यदि द्विघात समीकरण three x square minus six x plus k बराबर जीरो के मूल समान हो तो के का मान है, के का मान इसमें से कौन सा है, ये हमें ज्ञात करना है। चार है तो देखिए हल करते हैं इसको। मूल समान, मूल समान जब बात आती है तो होता क्या है, b square minus four a c बराबर जीरो के हो जाता है। ये है बिग बिग विभक्तकर का मान, डिस्क्रिमिनेंट का मान शून्य के बराबर होता है जब मूल समान होता है। अब यहाँ बी की जगह क्या है, देखिए पहले हम निकालेंगे ए की जगह क्या, ए बराबर तीन है, बी बराबर ऋण छः है और सी बराबर क्या है, के है। अब इसमें रखेंगे तो देखिए बी स्क्वायर की जगह हम बी की जगह लिखेंगे ऋण छः का स्क्वायर और ए की जगह हम लिखेंगे तीन और सी की जगह है के बराबर शून्य, ये छत्तीस हो जाएगा आपका। और बारह ये छत्तीस छः बारह तिया सॉरी चार तिया बारह, बारह के बराबर शून्य, यहाँ से बारह के बराबर ये पक्षांतर होगा ऋण छत्तीस और के बराबर हो जाएगा ऋण ऋण कैंसिल, के का वैल्यू तीन आ जाएगा, यानी पहला विकल्प सही है आपका। अब देखिए दूसरा जो है द्विघात समीकरण three x square minus six x plus four का विविक्तकर है, यानी आठवां। देखिए यहाँ पर विविक्तकर निकाला, डी से प्रदर्शित करते हैं, b square minus four a c, यही यही निकालना हमें। यहाँ पर बी की वैल्यू ऋण छः इसमें भी है, चार, ए की वैल्यू तीन इसमें भी है, लिख देते हैं तीन, और सी की वैल्यू इसमें चार है, चार लिख दिया जाए। तो छः चार का छत्तीस ऋण चार, तो यहाँ बारह, बारह चौका अड़तालीस, ये हो जाएगा आपका, घटाएंगे ऋण बारह, यानी सी विकल्प सही है, सी विकल्प सही है। अब चलते हैं आपको लेकर के अगले प्रश्न पर। नवा प्रश्न आपके सामने, द्विघात समीकरण के मूल हैं, यानी द्विघात समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस फोर बराबर जीरो के मूल हैं, यह है, यह, ये चार दिए गए हैं। तो देखिए नवा, यक्स स्क्वायर माइनस फोर बराबर शून्य, यक्स बराबर स्क्वायर बराबर चार पचहत्तर, यक्स बराबर वर्गमूल लेंगे plus minus under root four, यानी आपका मिल जाएगा प्लस माइनस दो। कौन सा विकल्प सही है? नवा का बी सही है, नवा का बी सही है। अगला है समीकरण के मूल हैं वास्तविक और बराबर, वास्तविक और भिन्न, वास्तविक नहीं वास्तविक। ठीक, तो देखिए दसवां, यहाँ पर कर निकालेंगे और देखेंगे कि उसका मान क्या आ रहा है, उसी आधार पर हम, तो बी की जगह ऋण चार है, चार का स्क्वायर, ए की जगह दो है और सी की जगह एक है, और ये हो जाएगा आपका सोलह, ये हो जाएगा आठ, बराबर आठ आ गया। जब आठ आ गया, धनात्मक है तो वास्तविक है। अब बराबर है कि नहीं, भिन्न है, भिन्न माने अलग अलग है कि नहीं, वास्तविक तो है, वास्तविक है, लेकिन वास्तविक इसमें भी वास्तविक, इसमें भी वास्तविक, लेकिन बराबर, बराबर कब होता? यदि यह, यह बराबर तब होता जब इसका मान शून्य हो जाता। देखिए बराबर के लिए वही था उधर, ये d का मान शून्य होता तो ये बराबर होता, तो ये भी नहीं होगा, इसका मतलब ये होगा, यानी जो यक्स के मान आएंगे अलग अलग आएंगे, तो बी विकल्प आपका सही है। समांतर श्रेणी का पंद्रहवां पद, तो देखिए ग्यारह, तो जो सूत्र होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D, ये सूत्र होता है। तो यहाँ पर प्रथम पद आपका है ए बराबर इक्कीस है, डी बराबर निकालेंगे अट्ठारह माइनस इक्कीस बराबर ऋण तीन और यन बराबर पंद्रह है ही। अब देखिए ये यन यानी पंद्रह, पंद्रहवां पद निकालना है, यहाँ आपका हो जाएगा इक्कीस प्लस यन पंद्रह माइनस एक और गुणे डी की वैल्यू ऋण तीन, ठीक, इक्कीस प्लस चौदह गुणे ऋण तीन बराबर इक्कीस और बयालीस हो जाएगा ये आपका, चौदह तीन बयालीस बराबर ऋण इक्कीस। कौन सा सही विकल्प है? ग्यारह का डी विकल्प सही है आपका। अब देखिए समांतर श्रेणी के लिए सर्वांतर होगा, इसका सर्वांतर क्या होगा? तो सर्वांतर जानते हैं कि समांतर श्रेणी के लिए सर्वांतर होगा, अगले पद में से घटाते हैं तो सर्वांतर यहाँ हो जाएगा बारह का आपका, सर्वांतर को डी से प्रदर्शित एक माइनस तीन बराबर ऋण दो, या फिर इसमें से अगले पद में से घटा जाता है, यहाँ से भी हम घटा सकते हैं डी बराबर यानी तीसरे में से दूसरा ऋण एक माइनस एक बराबर ऋण दो, ठीक। तो इसका बारह का ए विकल्प सही है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, यहाँ पर है चित्र में त्रिभुज ए एच के और A B A B C समरूप त्रिभुज है। यदि ए के बराबर दस सेमी, बी सी बराबर तीन दशमलव पाँच सेमी और एच के बराबर सात सेमी तो ए सी का मान होगा। जब दो त्रिभुज समरूप हों तो उनकी भुजाओं में क्या होता है, समरूपता होती है, यानी उनकी भुजाओं का अनुपात, तीनों भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। तो देखिए हम यहाँ पर सरल करते हैं, क्या क्या दिया है पहले उसको लिखा जाए, नहीं तो पहले यदि त्रिभुज ये आपका तेरह, त्रिभुज ए एच के समरूप है, समरूप है त्रिभुज ए बी सी, जब समरूप है तो इनकी भुजाओं में अनुपात होगा। तो देखिए के एच के एच के बटे सी बी, सी बी या बी सी बराबर, यानी यह भुजा बटे यह, तो फिर इसके बाद ए के, ए के बटे ए सी अब देखिए क्या क्या दिया है। यच क्या दिया है, ए के दिया है, पहले ए के ही लिखते, हाँ ए के, ए के आपका दिया है दस। ए सी, ए सी निकालना है, ए सी आपको निकालना है। एच के, एच के सात, सात, बी सी तीन दशमलव पाँच, देखिए ये आपका आ गया। अब तिर्यक गुणा करते हैं तो देखिए सात ए सी बराबर हो जाएगा, इसका इसमें गुणा हो जाएगा, दशमलव हट जाएगा, यानी पैंतीस, ए सी बराबर पैंतीस बटे सात बराबर पाँच, यानी विकल्प डी सही है। ठीक, अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न पर। बिंदु ऋण छः और आठ की मूल बिंदु से दूरी, मूल बिंदु से दूरी, तो हम जानते हैं दूरी का जो सूत्र होता है डी बराबर होता है x two minus x one whole square y two minus y one whole square. बिंदु और मूल बिंदु यानी जीरो जीरो के बीच की दूरी, ठीक है ना, मूल बिंदु मतलब जीरो जीरो, तो रखा जाए यहाँ पर, इसको हम मान लेते हैं यक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा यक्स टू वाई टू, मान लेते हैं, कुछ इधर भी मानेंगे तभी वही आंसर आएगा। तो यक्स टू यानी ऋण छः में से यक्स वन यानी जीरो घटेगा, प्लस वाई टू यानी आठ में से शून्य घटेगा, तो ये हो जाएगा आपका शून्य घटे कोई अंतर नहीं, छः छः का छत्तीस, आठ अट्ठे चौंसठ होगा, और ये हो जाएगा आपका सौ बराबर दस, यानी कौन सा विकल्प सही है, सी विकल्प सही, चौदह का, चौदह का सी सही है। पंद्रहवां प्रश्न, बिंदुओं ऋण एक और तीन तथा पाँच दो के बीच की दूरी, तो वही सूत्र डी बराबर under root x two minus x one whole square और y two minus y one whole square से आप निकाल सकते हैं। अभी पिछला प्रश्न हमने हल किया। अब देखिए इसका आंसर बी वाला सही है। बिंदुओं ऋण दो छः और ऋण दो दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक हैं, इसके मध्य बिंदु का निर्देशांक, तो देखिए जो सूत्र होता है मध्य बिंदु के निर्देशांक x one plus x two upon two y one plus y two upon two, y one plus y two upon two, ये सूत्र होता है। तो यहाँ पर इसको हमने यक्स वन, ये वाई वन, यक्स टू और इसको वाई टू मान लिया जाए। तो यक्स वन क्या है, ऋण दो धन ऋण दो, वाई टू भी ऋण दो है, अब देखिए बटे दो, वाई वन छः, वाई टू दस बटे दो। अभी हो जाएगा क्या, ऋण दो ऋण दो बटे दो, ये हो जाएगा सोलह बटे दो, ये हो जाएगा आपका ऋण चार बटे दो, ये हो जाएगा आठ, यानी ऋण दो आठ, यानी कौन सा सही विकल्प है, सी विकल्प आपका सही है। अगला प्रश्न है का मान है, इसका कौन सा मान है, यह है, यह है, यह है या ये। तो देखिए यदि हम इसको सरल करेंगे तो वन टेन पैंतालीस का मान एक होता तो एक स्क्वायर लगा है तो स्क्वायर कर देंगे और यहाँ स्क्वायर यहाँ भी कर देंगे। अब एक स्क्वायर करेंगे एक आएगा, यहाँ एक, एक का स्क्वायर एक, यानी शून्य बटे दो बराबर शून्य। शून्य में किसी संख्या का भाग देंगे तो शून्य आएगा। अब इसमें किसका मान शून्य आएगा, काश नब्बे का मान शून्य होता है, साइन नब्बे का मान एक होता है, टेन नब्बे का मान अपरिभाषित और साइन पैंतालीस का मान एक बटे अंडर रूट टू, तो जिसका मान शून्य होगा वही होगा इसका। तो कहने का अर्थ है सत्रह का ए सही है, सत्रह का ए सही है। अब देखिए यहाँ पर है हो तो sine theta minus cos theta बराबर जीरो हो तो sine to the power four theta plus cos to the power four theta, sine four theta plus cos four theta का मान होगा, इसमें से क्या होगा। तो देखिए यहाँ से हम सरल करेंगे, sine theta minus cos theta बराबर शून्य दिया, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं ऋण कास थीटा बराबर ऋण साइन थीटा। ठीक, अब यहाँ से ऋण ऋण कैंसिल हो जाएगा, नहीं रुकिए सॉरी, पहले इसी को पक्षांतर कर दे, साइन थीटा बराबर कास थीटा हो जाएगा। ठीक, पक्षांतर कर दिया। अब इसी कास से यहाँ भाग दे देंगे तो साइन थीटा बटे कास थीटा बराबर क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। फिर गुणा करेंगे जस का तस है, ये टेन थीटा बराबर क्या हो गया, ये टेन थीटा हो जाएगा। आठ कितने का टेन कितने का मान एक होता है, टेन पैंतालीस डिग्री, यानी थीटा की जो वैल्यू है पैंतालीस डिग्री आ गई, इसका मतलब।
थीटा की जो वैल्यू आ गई कितनी आ गई, पैंतालीस। अब यहाँ हम मान रखेंगे साइन पैंतालीस, ठीक है, तो साइन पैंतालीस स्क्वायर फोर घात है और कास फोर पैंतालीस डिग्री। अब देखिए साइन पैंतालीस का मान एक बटे अंडर रूट टू चार घात है और फिर कास पैंतालीस का मान भी वही होता है, चार घात है। अब एक का चार बार गुणा एक ही आएगा, अंडर रूट टू गुणे अंडर रूट टू गुणे अंडर रूट टू गुणे अंडर रूट टू, यही है ना चार घात, तो ये दो हो गया और ये दो हो गया यानी चार हो गया। यहाँ भी एक बटे चार हो गया यानी चार दो हो गया यानी एक बटे दो हो गया। तो कौन सा विकल्प सही है? अट्ठारह का बी सही है, अट्ठारह का बी विकल्प सही है। अब यहाँ पर दिया है साइन ए बराबर तीन बटे पाँच, देखिए चित्र हम बनाते हैं, ए बी सी, यह मान दिया है तीन बटे पाँच यानी तीन यह आपका है, पाँच यह है, और सरल करेंगे पाइथागोरस प्रमेय से तो चार होगा। और कास ए निकालना है, कास ए माने आधार बटे कर्ण, तो कौन सा विकल्प सही है? चार बटे पाँच कास ए, कास ए का मान होगा आधार, आधार चार है और कर्ण कितना है, पाँच है, तो चार बटे पाँच यानी उन्नीस का बी विकल्प सही है। अब यहाँ पर बीसवां जो प्रश्न आपके सामने है, ए का मान बराबर मान कौन सा मान होगा, ये हमें निकालना है। तो देखिए यहाँ पर दिया है कोसेक, कोसेक ए बराबर सेक ए, तो देखिए कोसेक को हम लिख सकते हैं एक बटा साइन ए और इसको हम लिख सकते हैं एक बटा कास ए। करें क्या, इसका गुणा यहाँ कर दें, ठीक, तो यहाँ एक बटे एक बचेगा, ये हो जाएगा साइन ए बटे कास ए, और एक हो जाएगा ये टेन हो जाएगा, और टेन पैंतालीस का मान कितना होता है एक, यानी टेन ए, यानी ए की वैल्यू कितने पैंतालीस डिग्री। कौन सा सी विकल्प सही, बीस का सी विकल्प सही है। अब है इक्कीसवां प्रश्न जो आपके सामने, किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं होती हैं, किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर, ये आपका वृत्त होता है, ये आपका व्यास होता है। तो समांतर खींची गई स्पर्श रेखाएं, इस पर खींची गई स्पर्श रेखा और इस पर खींची गई स्पर्श रेखा, ये क्या होंगी? समांतर होंगी, यानी ए विकल्प सही आपका है। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले पेज पर बाईसवें प्रश्न। देखिए बाईसवां प्रश्न, पाँच सेमी त्रिज्या के वृत्त पर उसके केंद्र से तेरह सेमी दूर स्थित एक बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई, ठीक है, पाँच सेमी त्रिज्या, ये एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या पाँच सेमी है और इसके केंद्र से तेरह सेमी दूर, ठीक, खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई ये पाँच होता है। ये देखिए पाइथागोरस, ये नब्बे डिग्री होगा, ये बारह होगा, यानी बाईस का जो विकल्प होगा सी होगा। हल कर लीजिएगा अपने से। किसी वृत्त के केंद्र पर बने कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई होती है। किसी वृत्त के केंद्र पर बने कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई होती है, तो सही विकल्प ए है। अब हम चलेंगे आपको लेकर के अगले प्रश्न की तरफ। तो देखिए अगला प्रश्न, ये चौबीसवां प्रश्न है। एक घड़ी की मिनट की सुई आर सेमी लंबी है, एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा। तो इस प्रश्न को अपने से कीजिएगा क्योंकि वीडियो लंबा हो, होता जा रहा है। और इसका जो आंसर होगा ये ए होगा। और ये एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल नौ पाई सेमी स्क्वायर है, उसके आधार का व्यास, लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल इतना दिया, लेकिन सूत्र से आधार का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, आधार वृत्ताकार होता है, और यही बराबर कितने के दिया है, नौ पाई। अब पाई पाई से कटेगा, आर स्क्वायर बराबर नौ, आर बराबर प्लस माइनस तीन, तो प्लस ही लेंगे, माइनस नहीं लेते हैं। और व्यास, व्यास क्या हो जाएगा आपका, दूना हो जाएगा, तो व्यास हो जाएगा टू are यानी दो गुणे तीन बराबर छः, यानी पच्चीस का डी सही है। अच्छा, एक सेमी व्यास वाले ठोस अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, एक सेमी व्यास वाले अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो जानते हैं इसका जो सूत्र होता है three, three pi R square, इस पर आप रख के निकाल सकते हैं, जो आंसर आएगा वही सही होगा। तो निकाल भी देते हैं हम यहाँ पर, थ्री पाई एक बटे व्यास है ना, तो त्रिज्या इसकी आधी हो जाएगी, एक बटे दो का आधा यानी एक बटे चार, तो एक बटे चार का स्क्वायर यानी तीन चार, तो तीन पाई इसका स्क्वायर कहेंगे सोलह, यानी थ्री पाई, थ्री पाई अपन सोलह बी, छब्बीस का बी सही है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक होगा। सारी अधूरा प्रश्न है, अभी हम बताते हैं आपको क्या प्रश्न इसमें है। देखिए आंकड़े यहाँ पर हैं, इसका बहुलक निकालना है। उन्नीस, अड़तीस, पच्चीस, छत्तीस, अड़तीस, पच्चीस, अट्ठारह, अड़तीस, पच्चीस, उन्नीस। तो देखिए सबसे अधिक बार कौन आया है? उन्नीस एक बार, दो बार खाली है। पच्चीस एक बार यहाँ, एक बार दो बार है। अट्ठारह एक ही बार, अड़तीस एक दो तीन बार है। तो इसका जो बहुलक होगा वो अड़तीस होगा। डी विकल्प सही है। अब देखिए लिखा है एक से नौ तक प्राकृतिक संख्याओं का माध्य होगा। तो आप जानते ही हैं जो इसका होता है माध्य एक से नौ तक, माध्य यक्स बार बराबर हो जाएगा एक से नौ तक जोड़ देंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ प्लस नौ, संख्याओं की संख्या कितनी होगी? नौ। ठीक, अब ये जोड़ने पर आपका मिलेगा पैंतालीस, और पैंतालीस में नौ का भाग देंगे पाँच आ जाएगा। तो सही विकल्प क्या है? बी है आपका। अंतिम प्रश्न है आपके सामने कि यदि किसी बारंबारता बंटन का माध्य इतना दिया है, माध्यिका बीस दिया है, तो बहुलक निकालना है। तो देखिए इसके लिए जो सूत्र होता है, हम बता दें आपको, इसके लिए जो सूत्र होता है वो होता है, ये सूत्र जो होता है इसका बहुलक बराबर होता है तीन गुणे माध्यिका, ठीक है, माध्यिका ऋण दो गुणे माध्य, ठीक। तो तीन गुणे बीस, माध्यिका कितनी भैया? बीस, सॉरी सॉरी बीस है ये बीस, और माध्य कितना है? बीस दशमलव पाँच। तो ये हो जाएगा आपका साठ, ये हो जाएगा इक्कीस, ये हो जाएगा थर्टी नाइन, साठ, ये हो जाएगा इक्कीस नहीं भाई बयालीस, इकतालीस होगा, गुणा करेंगे ये हो जाएगा आपका उन्नीस, यानी सी विकल्प सही है। नमस्कार।